हेलो एप्रिवन वेलकम टूबर चैनल केवी 360 यह है क्लास थायट की इंग्लिस की निव वोक एंज संतूर और इसमें आज हम पढ़ेंगे इसका six chapter paper boat तो इसमें सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं इसकी reading करने वाले हैं इसमें जो new words आए हैं उनको देखेंगे उनको समझेंगे उनके word meaning देखेंगे इसके question answers करेंगे और last में जो exercise है chapter की उसको करेंगे तो सबसे पहले इसको read कर लेता है Minna बहुड़ वग तोर जार ठेर प्रेम नर थे मम्ब बिच जए बेट अले पूट अपट अपे पर बार बार बिट इस प्रूट इस वहाँ आप पार बार बार इस पार डेंगे फ्रूट उने जेसे वहाँख इस्ट पॉट बार बार इस चेंगे पार बार जार आप раш कर शोमना या कि अगे हैं शो कि बेरे शुला हुटि कि गुरूट शोलब तो परक्षपि क मीन में बेरे अखसंध रूट थक्रे gaा कि अृ अच्ट आफे फूल अपि टॉ तो बेद टो टो अडएट अफे बेट रipl Community पर लुडित Mीन meena said i have enough paper you can make boards for yourself the boy answered i don't know how to fold the paper to make boards minna said that's easy i will help you she showed him how to make the boards mina took out colored paper for different size she showed the boy how to fold and refold the paper to make a boat the boy bashed carefully then he took a piece of paper and started to make a paper boat soon a few boards were ready Mina gently put her boards in the stream the boy put his board in the stream to the boards sailed down to the down the stream both enjoyed watching the boards तो इसकी हमने reading कर ली है अब इसमें जो new words आए हैं उनको देख लेते हैं उनके वर्ड मेनिंग देख लेते हैं निव वर्ड्स हैं स्ट्रीम बैंबू ब्रिज बोर्ट स्विफ्टली डिलाइट फ्लोटेड एंग्री ली शाउटेड ओवर्टनिंग थॉर्ट फोल्ड इजी सून जेंटली एंड्सेल्ट यह तो हमारे वे निव अग्सके अग्सम्स के मैनि स्क्रीम फ्लोफ वाटर फ्लो ऑार फ्लोफ है ड्य। निव नेक्स बैंबू ब्रिज अबड़िज अब डिज मेड़ बेंबू बोट को बलंचेल नाओ श्विफ्टली नेक्स रूद एंग्स फ्लिफ्ली गिक्लिया टेजिसे डिलाइट एंड हैपी फ्लोटेड तैरना एंग्रीली गुसे में साउटेड चिलाई ओवर्टनिंग किसी चीज़ को पलट देना या उलट देना पलट देना थौट विचार फॉल्ड मोड़ना इजी आसान यसरल सून मिन्स होता है जल्दी ही जेंटली हाराम से सेल्ट रवाना होना तो यह हो हमारी स्टोरी है मीना वाक टूर्ड दा स्ट्रीम नियर दा बैंबू ब्रीज तो मिना क्या है मीना एक बच्ची है जो क्या करती है बैंबू ब्रीज के पास में एक रीबर है स्ट्रीम है उसके पास वो का जाती है और थोड़ा सा जुकती है और अपनी जो पेपर की बोट इसकी होती है, वो क्या गरती है, water में डग देती है, put means रख देती है, it sailed down the stream swiftly, और जो boat होती है, वो क्या गरती है, पानी में आराम से swiftly चली जाती है, मिना इसको देखकर क्या हो जाती है, बहुत हैपी हो जाती है, और इसके बाद वो क्या करती है, several means, कुछ और boats भी उसमें पानी में डालती है, उस stream में डालती है, तब ही अब देख रहे हैं, यह कौन है, यह मिना है, यह दूसरा बच्चा है, जो पेपर बोट को क्या कर रहा ह है, फलट रहा है, next, as the boat floated down the stream, she saw a naughty boy pushing the boat into the water, तभी जैसे उसके वो देखता है कि जो उसकी जो बोट है, वो तैरने लगती है, तभी सामने एक नाटी बच्चा है, pushing the boat in the water, और वो क्या कर रहा है, पानी में, पानी में जो बोट है, उनको क्या कर रहा है, धक्का दे रहा है मेना stared at the boy angrily, मेना उस बच्चे को stare करती है, घूरती है, गुसे में, he did not care for मेना's angry face, लेकिन जो बच्चा होता है, इसकी तरफ देखता है, लेकिन जो उसका गुसे का कोई care नहीं करता है, she shouted stop, तभी मेना चिलाती है, stop, रुख जाओ, but the boy did not stop, लेकिन फिर भी बच्चा का क बोलती है कि तो मेरी जो paper की boat है, बनी हुई now है, उनको overturn, उनको क्यों पर लट रहा हो, because it is fun, तो वो बोलता है कि ये मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे मज़ा रहा है, इसमे, reply the boy, जो boy होता है, वो उत्तर देता है, it may be fun for you, but those are my paper boats, said मीना, वो बोलता है कि मुझे अच् boat है, उनको, पलटना बंद करो, the boy thought for a minute and said, थोड़ी देर के लिए बच्चा सोचता है, और बोलता है, I will do, I will not do it again, but I also want to play, मैं ऐसा नहीं करोंगा, लेकिन मैं भी क्या कर चाता हूँ, मैं खेलना चाता हूँ, can you help me, क्या तुम मेरी help कर सकती हो, क्या मेरी साहता कर सकती हो, म I have enough paper, मेना बोलती है कि मेरे पास बहुत सारे paper है, you can make boats for yourself, तुम क्या कर सकते हो, अपने लिए boat बना सकते हो, और खेल सकते हो, the boy answered, I don't know how to fold the paper to make boats, तो भी बच्चा बोलता है, बोलता है, मुझे paper को fold करना ही नहीं आता जिससी कि वो boat बन जाए, मेना कहते है, that's easy, वो तो simple ह I will help you, मैं तुमारी help कर दो, इससायता करूंगी, she showed him how to make the boats, और वो उसको बताती है कि paper की जो boat है, उसको कैसे बनाते है, मिना took out colored paper for different size, मिना क्या करती है, different size के colored paper को लेती है, she showed the boy how to fold and refold the paper to make a boat, तभी वो क्या करती है, boy को दिखाती है कि कि किस तरह paper को fold करते है, और उसको दुबारा refold मतलब, दुबारा fold करते हैं, जिससे क्या बन जाएगी, वो, boat बन जाएगी, the boy burst carefully, और जो बच्चा बवाए होता है, लड़का होता है, वो carefully, वो ध्यान से देखता है, then he took a piece of paper and started to make paper boat, और फिर वो piece of paper, यानि कि paper का एक टुकडा ले लेता है, और पेपर की boat बनाने लगता है, soon a few boats were ready, और थोड़ी देर में, कुछ boats ready हो गई थी, बनके तयार हो गई थी, मीना gently put her boat in the stream, और फिर आराम से मीना क्या करती है, अपनी boats को आराम से उसमें stream में रखती है, the boy put his boat in the stream too, और जो दूसरा बच्चा होता है, वो भी क्या करता है, अपनी boats को stream मे जो stream पानी में बैढ़ने लगती है, both enjoyed watching the boats, और दोनों जो बैढ़ती हुई, जो तैरती हुई जो boats है, उनको देखके, खुश हो जाते हैं, और मजे करते हैं, उनको बहुत मजाता है, तो ये थी स्टोरी, पेपर बो, अब हम क्या करेंगे, answers, question answers करेंगे इसके, सबसे पहले है, answer the following, first question is, what was Meena playing with, Meena किसके साथ खेल रही थी, तो इसका answer हो जाएगा, Meena was, Meena was playing with, playing with, paper words, next question is, Meena was angry, why, Meena angry थी, गुश्य में थी क्यों, इसका answer हो जाएगा, A, N-A-U-G-S-T-Y, Naughty boy, was, over turning, over turning, her, paper words, words, so, Meena was, Meena was, Meena was angry, next question है, how did Meena help the boy, Meena ने उस boy की कैसे help, Meena helped, helped the boy, the boy by teaching, teaching him how to fold the paper, the paper, the paper to make, to make paper words, उसने उसकी कैसे help की, कि जो paper words कैसे बनती है, किस तरह paper को fold किया जाता है, इस तरह से उसने, उसको सिखा दिया था, think and answer, आपको क्या करना है, think करना है, सोचना है, और answer देना है, Meena made paper words, what else can you make with paper, discuss in small groups, आप क्या करना है, यह आपके लिए, discussion के लिए है, Meena ने paper words से, paper से paper words बनाई थी, अब आप क्या paper words से, paper से आप क्या बना सकते हैं, उसको fold करके, next is, what games do you play with your friends, काउन से game आप अपने friends के जाथ खेलते हैं, which one do you like the most, और यह ऐसा काउन साइज जो आप सबसे पसंद है, ज्यादा, और भाई, और क्यों पसंद है, तो यह discussion के लिए question है, आप लोग आपस में discuss करेंगे, next है, say whether true or false, यहाँ पर मैं true or false बताना है, तो बच्चे को क्या लग रहा था यह, पेपर बोट को turn कर देने से क्या उसे मज़ा आ रहा था, ठीक है, तो इसलिए यह क्या है, true है, next, मीना रेन home to complain about the boy, क्या मीना घर चली गई अपने उस बच्चे की complaint करने के लिए, नहीं गई, तो यह पोजाएगा false, next, the boy did not know how to make paper boards, हाँ वो नहीं जानता था की paper boards कैसे बनाती है, तो इसलिए यह true हो गया, next, मीना had only white paper, क्या मीना के पास white paper थे के बल, नहीं उसके पास colorful paper से तो यह हो जाएगा false, next है, look at the pictures, tell the story of manis, saves the ant to the class, अब आपको फिक्चर देख रही है, one, two, three, four, five, six, इसमें एक बॉआ है मनिस, और वो क्या कर रहा है, एक तरह से, एक जो ant है, चीटी है, उसको क्या कर रहा है, उसको save कर रहा है, तो आपको इसको story बनाने है, तो कैसे बनाएंगे, मनिस was going to the school, मनिस was going to school, he saw an ant running in the water, he made a paper boat and put into the water, the ant climbed on the boat and sailed to bank, after that मनिस took the boat out from the water and put that boat on the land, इस तरह से उसको क्या कर लिया, यहां बचा लिया, यह story हो गई, next है, read the following sentences, observe the underlined word, example, Mina walked toward the stream near the bamboo bridge, she went little and launched a paper boat, यहां पर underline किसको किया गया है, she, in the second sentence, she is used instead of Mina, हम देख रहे हैं, यहां पर Mina यूज किया था, और Mina के जगा पर हमने, she use कर लिया है, example two को read करेंगे, the boy jumped into the stream and pulled the boat out, तो जो boy था, उसने क्या किया, jumped into the stream, stream में jump किया and pulled out the boat, और boat को क्या क्या क्या, pull कर दिया, he gave it to Mina, अब यहां पर underlined word क्या है, he, तो यहां पर हमने क्या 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 है, अब ऐसे हमने क्या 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 है, using he or she, rani likes playing outside, rani है, rani के जगा पर she use करेंगे, क्योंकि girl है, उसके लिए हमने she use किया था, और boy के लिए he, तो यहां पर she likes flying kites, next है, sahil has a top, sahil ही है, he plays with it every day, durga is five year old, she is going to school, ranjeet goes to school regularly, he likes reading stories, यह तो हुमारा हो गया, फिर आगे देखते हैं next, look at the picture, यह picture है, write where is thing is, choose the correct word for the brackets, अब यहाँ पर क्या है, हम इस picture को देखना है, इसमें जो भी sentence है, one, two, three, four, five, इसमें जो blank space है, यहाँ पर हमें इसको fill करना है, हमारे पास दो option है, इन वे से bracket में से ही इसको हमें choose करना है, तो चले देख लेते हैं, picture को भी देखना है, इसको भी देखना है, the bat is on or under the bed, bat कहां है, bat on, उपर पढ़ा है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा, on the bed, bed, the bag is dash, in or on the chair, bag is on the chair, यहाँ पर on, उपर है, the ball is in or under the box, the box is in, in the box, next day the car is in or under the table, the car is under the table, under the table, the books are in or on the chair, तो books are in the, in the steps, in the steps, next day, follow the step to draw a रंगोली, अब हमें क्या गरना है, रंगोली बनानी है, step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step 6, step 1 में dots हैं, उसके बाद हमने क्या किया है, इस तरह से रंगोली को बनाया जा रहा है, फिर step 2 हो गया, 3 में क्या होगा, 3 में भी इसको ऐसे करेंगे, सेम सेकंड बाला step करेंगे, लेकिन नीचे से करेंगे इसको, और यह हो गया, 2 हो गया, फिर क्या करना है, इसको ऐसे मिलाया गया है, इसको ऐसे मिलाया गया है, और यह हो गया, फूर्थ स्टेप हो गया, फूर्थ के बाद हमने क्या किया है, इस बाले से, ऐसे, और फिर इसको ऐसे, यह इस तरह से कुछ मिलाया गया है, और इस तरह से हमें complete कर गया, इस तरह से बना देना है, तो आपको यह करना है, बरते रहिए, नेक्स्ट है, राइट फ्यू लाइन्स, अब यहाँ पर कुछ क्लूज दियेगे, पार्क, चिल्डरन, प्लेइंग, सीसो, स्विंग, स्लाइड, एंज्वाइंग, हैपी, और यहाँ पर एक पार्क है, इसके बारे में आपको कुछ सेंटेंसे लिखने है, पिक्चर सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पर चिल्डरन, इसमें हमारे कौन कौन से आगया, चिल्डरन आगया, प्लेइंग आगया और पार्क, Some children, sorry few, few children are enjoying, enjoying, enjoying see-saw, see-saw. Few are playing with, playing with swings and slide. Fourth हो जाएगा, they all are happy. सारीक सारी कहा है, happy है. Next, solve the crossword puzzle. अब यहाँ पर एक crossword puzzle है, इसको हमें क्या करना है? Solve करना है. तो सबसे पहले क्या है? यहाँ पर लिखा है across, यहाँ पर लिखा है down. तो down को मतलब नीचे, उपर से नीचे के लिए, across मतलब इस तरफ में के लिए यह दिया गया. तो सबसे पहले देखते हैं क्या है? पहला है, a round object that spins on needle. यहाँ पर two, two यह रहा, तो two कोई एक ऐसी चीज जो needle पर क्या करता है? spin करता है, वो क्या है? यह. और इसको क्या बोलते हैं? top. लट्टू. एक object जिससे क्या करते हैं? बॉल को हिट करते हैं, three में आएगा, three कहाँ पर यह है, यह बाला. चले, पहले इसको करते हैं, a game played using a ball and your foot. तो एक बॉल से और foot से कौन सा गेम खेला रहता है? foot ball. foot ball. यह foot ball हो गया. next is a round object used to play. round object जिसे में खेलते हैं, वो क्या है? ball. P-A-L-L-ball. अब यह तीसरा की हो सकता है, an object used to hit a ball. ball को किसे हिट करते हैं? बैट से. next है, a round glass ball used for playing. तो marble यह कंचे होते हैं, यहाँ पर. M-A-R-B-L-E-S. marvels. next है, five, यहाँ से लिखेंगे, करेंगे. a seat, tied wire ropes, and which moves front and back. तो इसको बोलते हैं, swing. swings. तो यह हमारा complete होगा पजल. तो यह था हमारा आज का chapter paper board. I hope आप सभी कोछ समझ में आ गया होगा. पढ़ते रहे हैं, मिलते हैं next video में. thank you.